Hello friends, welcome back to my channel. तो क्वेश्चन नंबर 344 देखते हैं। इसमें कहा x plus two y equal to eight है, तो maximum value of x y बताना है। तो यहाँ पर थोड़ा सा अपना ही दिमाग लगाना है कि भाई एक्स और वाई की वैल्यू मैं क्या रखूँ ताकि एट आ जाए, ठीक है। तो एक्स की वैल्यू ज़ीरो, वाई की वैल्यू फोर रख दे तब एट आ सकता है, या फिर एक्स की वैल्यू टू रखें, वाई की थ्री, एक्स की वैल्यू फोर, वाई की टू, एक्स की वैल्यू सिक्स, वाई की वैल्यू वन, एक्स की वैल्यू एट, वाई की वैल्यू ज़ीरो। अगर हम इस तरीके से रखें तभी एट आ सकता है ना। तो अब इन सारी वैल्यूज़ को उठा करके मैं एक्स वाई में रखते चले जाओ। एक्स की वैल्यू ज़ीरो, वाई की वैल्यू फोर तो ज़ीरो, एक्स की वैल्यू टू, वाई की वैल्यू थ्री तो एक्स इंटू वाई सिक्स आएगा। ऐसे इन सबको रखोगे तो एक्स वाई की वैल्यूज़ आपको मिलेंगी। तो इसमें सबसे मैक्सिमम वैल्यू आपको कब मिल रही है, एट मिल रही है। एक्स वाई की मैक्सिमम वैल्यू एट है इन सब में ज़्यादा। एट कब मिल रही है, जब आपने फोर टू का यूज़ किया है, फोर और टू का यूज़ किया है, है ना। तो फोर और टू का यूज़ किया था तब आपको मैक्सिमम वैल्यू मिल रही थी, तो क्या मिल रही थी, एट। तो मैक्सिमम वैल्यू क्या हो जाएगी, एट हो जाएगी, यानी D option. Question number three forty five ये हमने ऐसा ऐसा किया भी है। Equation of the tangent theta equal to pi by two पर, तो D Y by D x तो हम इसका निकाल चुके, बट यहाँ पर TANGENT निकालनी है तो पूरा ही करके बताना पड़ेगा। तो एक्स is equals to इतना दे रखा है, वाई इक्वल टू दे रखा है। तो TANGENT निकालने के लिए सबसे पहले आपको स्लोप पता होनी चाहिए TANGENT की, और अगर स्लोप निकालना चाहते हो TANGENT की तो d y by d d y by d x निकालो। तो d y by d x क्या होगा, ये भी थीटा की टर्म्स में, ये भी थीटा की टर्म्स में, तो इसको और इसको थीटा की टर्म्स में, थीटा के रिस्पेक्ट में ही हम डिफ्रेंशिएट करेंगे। तो d y by d x को लिख सकते हो d y by d theta upon d x by d theta. तो d y by d theta इसको डिफ्रेंशिएट करोगे थीटा के रिस्पेक्ट में तो ये आ जाएगा, एक्स को रिस्पेक्ट, एक्स को इस थीटा के रिस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट करोगे इसको तो ये आ जाएगा, हिचकी आ रही है बार बार, इसको डिफ्रेंशिएट कर देना एक्स के रिस्पेक्ट में तो ये आ जाएगा, ठीक है। अब क्या करोगे, इस साइन थीटा और कॉस थीटा को, साइन थीटा को लिख सकते हो two sine theta by two cos theta by two, one plus cos theta को लिख सकते हो two cos square theta by two. तो कॉस थीटा बाय टू से cos theta by two cancel, यहाँ आएगा टू से two cancel, minus tan theta by two. तो d y by d x इतना आ गया। उसने कहा है थीटा की वैल्यू पाई बाय फोर पर निकालना है हमें TANGENT, तो थीटा की वैल्यू पाई बाय फोर पर पहले स्लोप निकाल लो। तो थीटा की वैल्यू पाई बाय फोर यहाँ रखोगे, सॉरी पाई बाय टू यहाँ रखोगे तो पाई बाय फोर हो जाएगा, तो minus tan pi by four कितना आ जाएगा, माइनस वन। तो थीटा इक्वल टू नाइन्टी पर हमारी जो स्लोप आई है वो माइनस वन आई है। किसी भी TANGENT की इक्वेशन क्या होती है, या TANGENT एक लाइन होती है, लाइन की इक्वेशन क्या होती है, y minus y naught is equals to m x minus x naught, है ना, जहाँ पर x naught y naught point से वो पास हो रहा होता है। एम की वैल्यू तो माइनस वन पता चल गई है, ठीक है। अब मुझे क्या कहना है, थीटा इक्वल टू नाइन्टी पर इसने पॉइंट तो दिया नहीं, but theta equal to ninety अगर मैं इसमें और इसमें रख दूँ तो मुझे एक्स और वाई की वैल्यू पता चल जाएगी थीटा इक्वल टू नाइन्टी पर। तो वही मैंने किया, जब थीटा इक्वल टू नाइन्टी में यहाँ रखूँगी, साइन नाइन्टी की वैल्यू वन होती है, यहाँ पर रखूँगी थीटा की वैल्यू नाइन्टी, तो one plus pi by two into a आ जाएगा, ठीक ठीक है। तो एक्स माइनस एक्स नॉट की जगह पे A into one plus pi by two, a into one plus pi by two, ठीक है, उसको अंदर मल्टीप्लाई कर रखा है और कुछ नहीं। जब हम थीटा की वैल्यू 90 यहाँ रखेंगे तो ये जीरो हो जाएगा ए, तो वाई की वैल्यू why not मिलेगा हमें ए, ठीक है। तो हम कैसे, हमने कैसे निकाला, थीटा की वैल्यू पाई बाय टू इसमें उठा करके रख दी, तो एक्स और वाई की वैल्यू मुझे पता चल गई theta equal to pi by two पर, तो why not वो हो गया और एक्स नोट, ठीक, ठीक है। एक्स की वैल्यू जो आएगी theta equal to pi by two पर वो एक्स नोट, वाई की वैल्यू जो आएगी theta equal to pi by two पर वो why not हो जाएगा। बस ये वाई माइनस है, माइनस वन के अंदर मल्टीप्लाई कर देंगे तो ये आज आ जाएगा। ए ए एक साइड कर दो तो टू ए हो गया, ये ए बाय टू, एक्स को इधर लेके चले गए, x plus y, x plus y की वैल्यू कितनी आ गई, a four plus pi by two, या फिर x plus y is equals to a pi by two plus pi. Answer देखो क्या लिखा हुआ है, आंसर में ये वाला लिखा हुआ है, मतलब एलसीएम नहीं ले रखा है, ठीक है। तो pi by two plus two आएगा, ये यहाँ पर नहीं है, pi by two plus two, तो इसमें भी है, इसमें भी एक्स प्लस वाई ये वाला ऑप्शन सही होगा, सी ऑप्शन हमारा करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा। क्या कह रहा है कि रिलेटिव मिनिमा कब होगा, रिलेटिव मिनिमा के लिए क्या होता है, एफ डैश एक्स को जीरो रखते हैं और f double dash x greater than zero होता है। अगर रिलेटिव मिनिमा कहेगा एफ डैश एक्स तो जीरो होगा ही होगा, ठीक। रिलेटिव मिनिमा कहेगा तो f double dash x greater than zero, maxima बोलता तो f double dash less than zero होता, ठीक है। आज तो हिचकियाँ परेशान करेंगी। Local maximum values of the function this, इस फंक्शन की लोकल मैक्सिमम वैल्यूज निकालनी है, तो क्या करते हैं इसके लिए, सिंपल सी वही चीज़ अप्लाई कर सकते हो। एफ एक्स दे रखा है, इसको एक बार डिफ्रेंशिएट करेंगे और जीरो के बराबर रख देंगे, तो इसको एक बार differentiate twelve x cube, twelve x square minus twelve x, twenty four x आएगा, तो ये आया एक बार डिफ्रेंशिएट करने पर, उसको मैंने जीरो के बराबर रखा, ट्वेल्व एक्स यहाँ से कॉमन ले लिया क्योंकि कॉमन आ रहा था, तो ये बचा, इसको फिर वही क्वाड्रेटिक इक्वेशन के फैक्टर कर देंगे तो ये इसके फैक्टर हो जाएंगे, ये आ गए फैक्टर, तीनों को जीरो के बराबर रखेंगे तो ट्वेल्व तो जीरो के बराबर नहीं होता, इससे एक्स की वैल्यू जीरो मिलेगी, इससे माइनस टू, इससे वन मिलेगी, ठीक है। फिर क्या करना है, एफ डबल डैश एक्स निकालना है, एफ डबल डैश एक्स इतना आ जाएगा। अब x equals to zero, पहले इस पॉइंट पर चेक करो, x equal to zero पर अगर इसे देखोगे तो ये माइनस ट्वेंटी फोर यानी नेगेटिव आ रहा है, तो इस पॉइंट पर मैक्सिमम वैल्यू होगी x equals to zero पर। फिर x equals to minus two हम इसमें रखेंगे, माइनस टू अगर इसमें रखोगे तो ये हो जाएगा, आपका चेक करना पड़ेगा, माइनस टू रखना इसमें, तो ये पॉजिटिव आएगा तो मिनिमल आई करेगा। अब x equals to one अगर इसमें रखोगे, इससे वन मिला था तो तीसरा पॉइंट में वन मिला था वो इसमें रखेंगे तो ये चीज़ पॉजिटिव आएगी, तो फिर से मिनिमम मिलेगा। पूछ क्या रहा था वो क्वेश्चन में, मैक्सिमम वैल्यूज़ कब है, मैक्सिमम वैल्यूज़ क्या है, ठीक है। तो मैक्सिमम वैल्यू तो हमें यहाँ पे मिनिमम मिली, यहाँ पे मिनिमम, मैक्सिमम वैल्यू यहाँ पर मिल रही है, जीरो के लिए मिल रही है, तो मैक्सिमम वैल्यू जीरो पर मिल रही है, तो मुझे पता चल गया कि x equals to zero पर मैक्सिमम वैल्यू मिलेगी फंक्शन की, तो फंक्शन की मैक्सिमम वैल्यू मुझे जीरो पर मिलेगी, तो जीरो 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 रखा तो टू मिल रहा है, तो आंसर क्या हो जाएगा, टू इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। टू इसका क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर। जिस पॉइंट पर मैक्सिमा या मिनिमम मिल रहा होता है उसको उठा करके फंक्शन में पुट कर देते हैं जो क्वेश्चन में दिया हुआ होता है, ठीक है, तो हमारा आंसर आ जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है sine x plus cos x की मैक्सिमम वैल्यू बतानी है। तो इसके लिए मैं आपको एक छोटा सा तरीका बता रही हूँ, वो ध्यान रखना, ठीक है। A sine x plus B cos x, अगर कहीं पर भी इसका हमसे MAXIMA MINIMA पूछा जाए a sine x plus b cos x, तो इसकी जो मिनिमम वैल्यू होती है वहाँ से आप एक वैल्यू निकाल लेना, plus minus under root a square plus b square, minus वाली मिनिमम वैल्यू प्लस वाली maximum value. A sine x plus b cos x अगर कहीं है तो उसमें क्या होता है, plus minus under root a square plus b square, plus वाली मैक्सिमम होगी, माइनस वाली मिनिमम वैल्यू होगी। अब यहाँ पर क्या दे रखा था क्वेश्चन में, sine x plus cos x दे रखा था, तो ए भी वन है बी भी वन है, रख दो यहाँ पर तो अंडर रूट टू आएगा। मैक्सिमम पूछ रहा है तो प्लस रूट टू, मिनिमम पूछ रहा है तो minus root two, minus root two, तो इसका आंसर हो जाएगा हमारा सी ऑप्शन। तो इसे आप डायरेक्ट याद रख लेना। क्वेश्चन देखते हैं, which of the following function is decreasing zero to ninety. तो अगर आपको ग्राफ पता होगा एकदम कर दोगे, ठीक है। टेन एक्स और कॉस एक्स, अगर मैं कॉस एक्स का ग्राफ देखूँ तो कॉस जीरो वन होता है, कॉस नाइन्टी ज़ीरो होता है, कॉस पाई माइनस वन होता है, कॉस ज़ीरो वन होता है, मतलब यहाँ कॉस नाइन्टी ज़ीरो, तो कॉस का ग्राफ ऐसे जाता है, कॉस पाई यहाँ पर हो गया ज़ीरो, यहाँ पर हो गया नाइन्टी, यहाँ पर होगा पाई, ठीक है। कॉस नाइन्टी ज़ीरो, फिर पाई पे, सॉरी पाई पे ऐसे जाएगा, माइनस वन यहाँ ना, पाई पे ऐसे जाता है, ठीक है। तो ज़ीरो से नाइन्टी के बीच में चेक करना है, ज़ीरो के से नाइन्टी के बीच में ये तो क्या हो रहा है, डिक्रीज हो रहा है, जैसे जैसे हम एक्स की तरफ बढ़ रहे हैं, जैसे जैसे हम आगे बढ़ते जा रहे हैं तो ये तो कम होता जा रहा है, है ना भाई। अगर मैं इस पॉइंट की बात करूँ तो यहाँ पे है अभी ज़्यादा वैल्यू पे, अगर मैं इस पॉइंट के कॉरस्पॉन्डिंग देखूँ तो कम आ गया, इस पॉइंट के कॉरस्पॉन्डिंग देखूँ तो कम आ रही है वाई की वैल्यू, है ना। तो ये जो फंक्शन है वो डिक्रीजिंग है, इसने पूछा था डिक्रीजिंग फंक्शन कॉस ही होता है, ज़ीरो टू नाइन्टी में कॉस ही डिक्रीजिंग होता है, कॉस ज़ीरो और कॉस नाइन्टी, कॉस ज़ीरो की वैल्यू वन होती है और कॉस नाइन्टी की ज़ीरो, तो वन से ज़ीरो पर पहुंच रहे हैं तो कॉस ही फंक्शन क्या होता है, डिक्रीजिंग होता है, ठीक है। सीधा सीधा ग्राफ याद होंगे तो एकदम कर दोगे। टू कर्व्स, अब वही पूछ रहा है cut at right angle, cut at angle this, इन दोनों के बीच का एंगल पूछ रहा है। तो हमने क्या करना है इस क्वेश्चन को करने के लिए, दोनों की स्लोप निकाल देनी है। दोनों की स्लोप मतलब दोनों की किसी पर्टिकुलर पॉइंट पर क्या निकाल देंगे हम, इनकी स्लोप टेंजेंट, ठीक है, टेन मतलब स्लोप निकाल देंगे तो उससे हमें पता चल जाएगा। 350 क्वेश्चन देखो, फर्स्ट जो ग्राफ, फर्स्ट कर्व हमें ये दे रखा है, तो इसका डिफरेंशिएशन क्या है, थ्री एक्स स्क्वायर, इसका डिफरेंशिएशन थ्री बाहर रखा, इसका डिफरेंशिएशन कर दिया, ये आ गया इक्वल टू जीरो, इसका जीरो, खुद कर सकते हो डिफरेंशिएशन, ठीक है। तो फिर हमने क्या किया, यहाँ से हमारे पास ये वाला जो टर्म था हम राइट हैंड साइड में उठा करके ले गए, माइनस थ्री वाई स्क्वायर इधर रखा, इसको उठा करके इधर लेके चले गए। तो यहाँ से वाई डैश की वैल्यू हमने निकाल लिया, मेन था इसको डिफरेंशिएट करके वाई डैश निकालना था, तो वाई डैश निकाल लिया, इतना आ गया, वाई डैश पता चल गया हमें एम वन, ठीक है, तो वाई डैश हो गया एम वन। दूसरा ग्राफ, दूसरा कर्व हमें ये दे रखा है, तो इसका डिफ्रेंशिएशन करेंगे, फिर इसका डिफ्रेंशिएशन, इसका तो प्रोडक्ट रूल, इसका simple three y square y dash हो जाएगा। वाई डैश की वैल्यू निकालनी तो उसको उठा करके उधर लेके चले गए, नहीं इसमें भी वाई डैश आएगा ना, तो इसको उठा करके इधर लेके चले जाओ, या फिर थ्री कैंसिल कर दिया पहले तो टू एक्स वाई यहाँ बचा, यहाँ पर ये आया x square minus y square y dash, y dash की वैल्यू क्या आएगी, यहाँ से आपको वाई डैश निकालना है तो वाई डैश यानी सेकेंड आ जाएगा आपके पास, वाई डैश इतना आ गया। अब मुझे यहाँ देखने से ही पता चल रहा है कि अगर मैं इन दोनों की मल्टीप्लाई कर दूँ एम वन एम टू की, इसकी और इसकी, तो माइनस वन मिलेगा। तो मुझे देखने से ही पता चल रहा है कि अगर मैं दोनों के दोनों कर्व्स के d y by d x निकालने के बाद उनकी मल्टीप्लाई कर दूं, यानी स्लोप निकालने के बाद उनकी मल्टीप्लाई करूं तो माइनस वन मिल रहा है। तो इसका मतलब दोनों क्या करते हैं, कट एट राइट एंगल, मतलब दोनों कट करेंगे एक दूसरे को नाइन्टी एंगल के, नाइन्टी के एंगल पर। नेक्स्ट क्वेश्चन, तो बी ऑप्शन हो गया उसका answer. X is real, minimum value of this. अगर मुझे इसकी मिनिमम वैल्यू निकालनी है तो सिंपल सा तरीका एक इसका फॉर्मूला भी होता है, बट आप वही करो कि मुझे इसकी मिनिमम वैल्यू निकालनी है तो एक बार डिफ्रेंशिएशन करेंगे, यहाँ से मेरे पास x की वैल्यू आएगी फोर आएगी x की वैल्यू, फिर इसका डबल डिफ्रेंशिएशन करके हम चेक कर सकते हैं, ठीक है। डबल डिफ्रेंशिएशन करेंगे तो पॉजिटिव मिला मुझे डिफ्रेंशिएशन, तो इसका मतलब है पॉजिटिव डिफ्रेंशिएशन मिल रहा है। अगर यहाँ पर पॉजिटिव डिफ्रेंशिएशन मिल रहा है, डबल डिफ्रेंशिएशन पॉजिटिव है, इसका मतलब फंक्शन के पास मिनिमा होगा, ठीक है। और किस पॉइंट पर चेक कर रहे हैं, एक्स, यहाँ से हमें सिर्फ एक ही पॉइंट मिला था एक्स इक्वल टू फोर, वो उठा करके इसमें पुट कर देंगे, वैल्यू आ जाएगी, x की वैल्यू फोर उठा करके इसमें पुट कर देंगे, हमारे पास वैल्यू आ जाएगी प्लस वन, तो यानी थ्री फिफ्टी वन का जो मिनिमम वैल्यू होगी वो प्लस वन हो जाएगी। क्वेश्चन फिफ्टी टू देखते हैं, फंक्शन दे रखा है, वही MAXIMA MINIMA वही चीज़ें पूछ रहा है, ठीक है। तो फंक्शन अगर हमें दे रखा है तो हम क्या करेंगे, इसका एक बार डिफ्रेंशिएशन कर देंगे, दोबारा भी डिफ्रेंशिएशन करके रख लो, ठीक है, क्योंकि हमें चेक करना है कहाँ MAXIMA है कहाँ MINIMA है। एक बार डिफ्रेंशिएशन करने के बाद फर्स्ट डेरिवेटिव से हमें सिर्फ पॉइंट्स मिलते हैं, इसको जीरो के बराबर रखते हैं तो इसको जीरो के बराबर रखा, सिक्स कॉमन ले लिया, ये आया। फिर इसको हमने क्वाड्रेटिक इक्वेशन है तो हम क्या कर देंगे, इसके रूट्स निकाल देंगे, रूट्स निकालेंगे तो एक्स की वैल्यू टू और माइनस वन आएगी, तो टू और माइनस वन, अब ये टू और माइनस वन हम डबल डेरिवेटिव में रखेंगे, टू यहाँ रखेंगे तो पॉजिटिव वैल्यू मिलेगी, मतलब टू पर एफ डबल डैश टू क्या आ रहा है पॉजिटिव, तो मतलब मिनिमम वैल्यू होगी फंक्शन की, ठीक है। माइनस वन अगर यहाँ रखते हैं तो नेगेटिव आएगा, तो f double dash S, f double dash minus one negative आ रहा है तो मतलब x equal to minus one पर फंक्शन की मैक्सिमम वैल्यू होगी। तो एक जगह हमें मिनिमम वैल्यू मिल रही है, एक जगह हमें मैक्सिमम, तो हम क्या कह सकते हैं इस क्वेश्चन में, वन MAXIMA है वन MINIMA है, ठीक है, one MAXIMA one MINIMA. Three fifty three इसमें कहा है वाई इक्वल टू इतना दे रखा है, तो has minimum at x equals to, तो इसकी मिनिमम वैल्यू होगी x की किस वैल्यू पर इसकी मिनिमम वैल्यू होगी।
ठीक है, तो ये हमें फंक्शन दे रखा है, तो क्या करेंगे, एक बार इसका डिफ्रेंशिएशन कर देंगे, फिर दोबारा से इसका डिफ्रेंशिएशन करेंगे, ठीक है। ये तो हम रख लेते हैं अपने पास करके पहले ही, एक बार डिफ्रेंशिएशन किया, इसका मुझे करना है फैक्टराइजेशन, ठीक है। तो ये चीज़ को पहले देखते हैं, क्यूबिक रूट, क्यूबिक इक्वेशन को अगर सॉल्व करते हैं तो पहले हम यही चेक करते हैं एक्स की कौन सी वैल्यू इसको सेटिस्फाई करेगी। तो मैंने देखा एक्स की वैल्यू पहले वन रख के चेक करेंगे तो वो सेटिस्फाई नहीं करेगी, फिर टू रख के देखेंगे वो भी नहीं करेगी, तो फिर माइनस वन माइनस टू ऐसे करके चेक करते हैं। तो फिर मैंने माइनस टू रखा इसमें, तो माइनस टू रखने पर ये पूरा हो गया ज़ीरो, माइनस टू रखने पर ज़ीरो मतलब इस एफ, ये क्या था मेरा वाई डैश, यानी एक बार डिफ्रेंशिएशन करने के बाद मुझे ये मिला था, इसका एक बार डिफ्रेंशिएशन करने के बाद मैंने इसको ज़ीरो रखा, फिर इसके रूट्स निकाले तो एक रूट तो मुझे माइनस टू मिल गया, ठीक है। तो मैं माइनस टू पर ही चेक करती हूँ वाई डबल डैश क्या करता है। तो माइनस टू अगर मैं यहाँ रखूँगी तो four, four into twelve minus twelve, तो पॉजिटिव वैल्यू, मतलब y double dash positive, double differentiation positive है, तो फंक्शन क्या होगा उस पॉइंट पर मिनिमम। वो यही पूछ रहा था मिनिमम किस पॉइंट पर है, तो मिनिमम माइनस टू पर है, तो आंसर बी हो जाएगा। और रूट्स भी हम इसके निकाल सकते हैं बट उसकी ज़रूरत हमें नहीं पड़ेगी, ठीक है, क्योंकि माइनस टू से ही हमें पता चलेगा कि माइनस टू पर मिनिमम है और ऑप्शन में दे रखा है कि माइनस टू पर मिनिमम है, ठीक है, तो माइनस टू इसका आंसर हो जाएगा। इसमें पूछा था कौन से पॉइंट पर एक्स की किस वैल्यू के लिए मिनिमम है, तो एक बार डिफ्रेंशिएशन करो, दोबारा डिफ्रेंशिएशन करो, जो फर्स्ट डेरिवेटिव होता है उसको जीरो के बराबर रखो, एक्स की वैल्यूज़ निकालो, उठा करके एक्स की वैल्यू इसमें रखते जाते रहो और फिर देखो कि कौन से पर मिनिमम, मिनिमम चाहिए ना, तो एक्स की किस वैल्यू के लिए ये ग्रेटर देन ज़ीरो आता है, एक्स की उसी वैल्यू पर ये फंक्शन मिनिमम वैल्यू रखेगा। तो वही हमने यहाँ पर चेक किया बस। एक्स की power x has a stationary point, अगर मुझे स्टेशनरी पॉइंट निकालना है तो क्या करना है, d y by d x निकालना है, उसको ज़ीरो के इक्वल रख देना है, वहाँ से जो भी एक्स की वैल्यू आएंगी वही स्टेशनरी पॉइंट हो जाएगा। तो ये रहा हमारा d y by d x, ठीक है। वाई इक्वल टू इतना है, फंक्शन की पावर फंक्शन होता है तो हम दोनों साइड में लॉग ही अप्लाई करके सॉल्व करते हैं, इसे आप कर सकते हो, पिछली क्लासेस में हमने किया है। तो यहाँ से d y by d x कितना आ जाएगा, एक्स की power x one plus log x, इसका डिफ्रेंशिएशन लॉग लेकर के करते हैं, इसको जीरो रखोगे तो एक्स की पावर एक्स तो जीरो हो नहीं सकता क्योंकि वो तो फंक्शन है, तो यही चीज़ जीरो होगी, है ना। जब ये चीज़ जीरो होगी तो log base e x equals to minus one, तो ई की पावर माइनस वन करते हैं तो एक्स आता है, ई की पावर माइनस वन करते हैं तो एक्स आता है, तो एक्स की वैल्यू क्या आ जाती है, ई की पावर माइनस वन या फिर एक्स की वैल्यू वन बाई ई, तो बी ऑप्शन इसका आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में कहता है थ्री फिफ्टी फाइव में हमें एब्सोल्यूट मैक्सिमम बताना है इसका। एब्सोल्यूट मैक्सिमम जब हमें पूछता है ना, जब एब्सोल्यूट मैक्सिमम एब्सोल्यूट मिनिमम, तो उसमें सिंपल क्या करना होता है, कोई एक इंटरवल दिया जाता है हमें। जब भी एब्सोल्यूट मैक्सिमा मिनिमम पूछेगा हमेशा कुछ ना कुछ इंटरवल मिलता है। तो हम क्या करते हैं, ज़ीरो और टू जो इसमें जिस जो भी इंटरवल दिया होता है उसके जो एंड पॉइंट्स होते हैं ज़ीरो और टू, उन पर उनको तो डायरेक्ट इसमें पुट करेंगे ही करेंगे। दूसरा काम हम क्या करते हैं, इसको एक बार डिफ्रेंशिएट करने के बाद ज़ीरो के इक्वल रख करके जो पॉइंट्स मिलते हैं और हमें एक्स की वैल्यूज़ मिल जाती हैं। मतलब हमने क्या किया, सिंपल ये दे रखा था, इसको हमने एक बार डिफ्रेंशिएट किया three x square minus three, इसको ज़ीरो के बराबर रखेंगे, एक्स की वैल्यू प्लस माइनस वन आ जाती है और उसने इंटरवल ये दे रखा था। तो बस हम इसे, हमें क्या करना है, ज़ीरो टू जो ये एंड पॉइंट्स है उन उन पर भी हमें इसकी वैल्यू निकालनी होती है जब एब्सोल्यूट बोलेगा तो एंड पॉइंट्स पर तो हमें इस फंक्शन की वैल्यू निकालनी ही निकालनी है और इन जो हमारे पास x की वैल्यूज़ मिली है वो इस इंटरवल के बीच की जो जो है बस वही लेनी है। तो माइनस वन तो है नहीं इनके बीच का, तो सिर्फ प्लस वन इनके बीच का है, तो ज़ीरो वन टू तीन पॉइंट्स हमें मिल गए। एक्स की वैल्यू ज़ीरो यहाँ रखेंगे तो हमें टू मिलेगा, ठीक है। एक्स की वैल्यू फिर वन रखेंगे फिर टू रखेंगे, तो ज़ीरो वन टू सब रख दिया तो यहाँ पर टू फोर ज़ीरो मिल रहा है। पूछ क्या रहा था वो हमसे मैक्सिमम पूछ रहा था, तो इन सब में अब सबसे ज़्यादा वैल्यू कौन सी है, फोर है, तो मैक्सिमम वैल्यू फोर है। कौन से पॉइंट पर x की वैल्यू टू के लिए मैक्सिमम वैल्यू फोर है, तो x maximum value उसने पूछा था, मैक्सिमम वैल्यू फोर है, तो ये ऑप्शन हो जाएगा। तो जब भी एब्सोल्यूट मैक्सिमम पूछे तो इंटरवल देगा, करना वही है, डी वाई बाई डी को जीरो के बराबर रखो, एक्स की वैल्यूज़ निकलेंगी, बट उसमें से सिर्फ वही लेनी है एक्स की वैल्यूज़ जो इस इंटरवल में लाई करती हो, और इसके एंड पॉइंट्स पर भी हम वैल्यू निकालेंगे। फिर देखना है कि एक्स की किस वैल्यू के लिए सबसे ज़्यादा वैल्यू हमें मिल रही है, फंक्शन की वैल्यू जहाँ सबसे ज़्यादा मिल जाएगी वही हमारा आंसर हो जाता है। 56 में कहा है log x upon x attains its maximum किस पॉइंट पर, मतलब x की किस वैल्यू के लिए ये जो है मैक्सिमम वैल्यू अटेन करेगा। तो हमें फंक्शन क्या दिया है, ये दिया है। एक बार डिफ्रेंशिएट कर दो, आप कर सकते हो, x का स्क्वायर हो जाएगा, क्वोशेंट रूल लगाना है, x log x का differentiation minus log x as it is, x का वन कर देते हैं, तो फिर ये तो कैंसिल हो गया, one minus log x upon x square. जब इसको आप जीरो के बराबर रखोगे, क्योंकि डी वाई बाई डी को तो जीरो के बराबर रखना ही है फर्स्ट डेरिवेटिव को, तो इसको जीरो के बराबर रखेंगे तो one minus log x is equals to zero हो जाएगा। तो one minus log x is equals to zero, फिर हम वन को इधर लेके आ गए तो log x is equals to one. तो ऐसा कब होता है, वन को क्या लिख, या तो ऐसे लिख लो ई की power one equal to x, e की पावर बेस की पावर वन करेंगे तो एक्स आएगा, तो यानी एक्स की वैल्यू ई आ गई, या फिर वन को लिख दो लॉग बेस ई ई, तो इसको और इसको कंपेयर कर दोगे तो एक्स की वैल्यू ई आ जाएगी। ठीक है, अब मुझे पॉइंट तो मिल गया एक्स इक्वल टू ए, मुझे चेक करना है एक्स इक्वल्स टू ई पर उसने क्या कहा था मैक्सिमम, तो मुझे देखना है एक्स इक्वल्स टू ई पर ये फंक्शन मैक्सिमम वैल्यू रखता है या नहीं रखता। तो कैसे पता चलेगा, डबल डिफ्रेंशिएशन करेंगे इसका, तो एक्स स्क्वायर का स्क्वायर इतना हुआ, फिर x square as it is इसका डिफ्रेंशिएशन हो जाएगा, ये आ गया minus one minus log x as it is, x square का डिफ्रेंशिएशन टू एक्स। अब क्या करना है, इसको सॉल्व कर लिया तो ये बचेगा माइनस एक्स और ये हो जाएगा minus two x one minus log x. ठीक है, फिर हमने क्या किया, minus x minus two x plus two x log x upon x की पावर फोर। ठीक, ये हो गया minus three x plus two x log x. अब क्या करना है, एक्स की जगह पे ई इसमें पुट कर देंगे, क्योंकि मुझे चेक करना है ई पर, ई पॉइंट मिला था मुझे, तो ई मैंने इसके अंदर जैसे ही रखा तो यहाँ पर ई लॉग ई की वैल्यू वन होती है, ये भी ई ये भी e, minus three e plus two e upon में ई की पावर फोर, तो ये चीज़ क्या आएगी मेरी negative, minus e upon e की पावर फोर, नेगेटिव आना है ना मेन, हमें प्लस माइनस देखना है, तो नेगेटिव आ रहा है। नेगेटिव आने का मतलब है अगर f dash f double dash x negative आता है, इसका मतलब ये फंक्शन उस पॉइंट पर जिस पर आपका नेगेटिव आया उस पॉइंट पर ये मैक्सिमम रखेगा, that means x equals to e पर ये क्या रखेगा, मैक्सिमम वैल्यू अटेन करेगा, तो यानी x equals to ई पर मैक्सिमम वैल्यू ये फंक्शन हमारा रखेगा, तो ए ऑप्शन इसका आंसर हो जाएगा। देखते हैं, a stone is dropped into a quiet lake, एक पत्थर फेंक दिया गया किसी तालाब में, ठीक है। And waves moves in circular, जब आप पत्थर फेंकते हो किसी तालाब में तो वहाँ पर सर्कुलर सर्कुलर से बनते चले जाते हैं ना, तो वही बने, और वो फाइव सेंटीमीटर पर सेकेंड की स्पीड से बन रहे हैं। तो यहाँ पर जो स्पीड है उसे आप लिखोगे D R by D T, क्योंकि जो हमारा आर होता है वो डिस्टेंस को शो करता है, D R by D T जो होता है वो हमारा वेलोसिटी को शो करता है, और जो D two R by D T square होता है वो हमारा एक्सेलरेशन यानी त्वरण को शो करता है, ठीक है। तो ये चीज़ें पता होनी चाहिए। तो स्पीड हो गई हमारी इतनी, स्पीड मतलब D R by D R by D T, D R by D T, ठीक है, five centimetre per second. At that instant, उसी क्षण, when the radius of circular wave, जो सर्कुलर वेव बन रहा था उसकी जो रेडियस थी वो एट सेंटीमीटर थी, तो how fast is the enclosed area increasing, तो वो कितनी जल्दी, जब वो एक सर्कल बनेगा, जब आप पत्थर फेंकोगे एक सर्कल बनेगा, दूसरा बनेगा, तीसरा बनेगा, तो कह रहा है जब एक सर्कल बन गया तो अभी उसकी रेडियस एट थी, तो एकदम से जैसे दूसरा बनेगा तो कितना इंक्रीमेंट होगा ये पूछ रहा है। वो क्या पूछ रहा है, कितना एनक्लोजेस एरिया इंक्रीज हो जाएगा, इंक्रीमेंट कितना होगा, एरिया कितना बढ़ जाएगा। तो एरिया अगर पूछ रहा है कि एरिया कितना बढ़ेगा, that means हमें D A by D T निकालना है। टाइम के साथ एरिया में क्या चेंज हो रहा है, वही है कि एरिया कितना इंक्रीज होगा। तो D R by D T five centimetre per second है, A equal to pi R square होता है, हमें पता है। तो ए अगर हमें पता है तो इसका डिफ्रेंशिएशन करेंगे with respect to T, D A by D T आ गया, पाई आर स्क्वायर का डिफ्रेंशिएशन टू are और आर का differentiation with respect to T D R by D T, ठीक है। तो आर की वैल्यू तो मैं, उसने कहा है जब एट रेडियस थी तो आर की जगह पे एट रख देंगे, तो इसमें क्या चेंज हो रहा था, तो आर की जगह पे एट रखेंगे, D R by D T हमें पता है फाइव रखनी है, ठीक है, D A by D T हमें पता चल जाएगा, तो ये आ जाएगा एटी पाई, ठीक है, तो ये आ जाएगा हमारा eighty pi centimetre square per second. Centimetre square area को डिनोट कर रहा है, पर सेकेंड मतलब टाइम, पर टाइम में तो वो रेट है ना क्योंकि, तो eighty pi centimetre per centimetre square per second इसका आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। इसमें क्या है, डिस्टेंस, डिस्टेंस किससे शो कर रखी है, एस से, ठीक है। Distance moved by a particle in time T, T time में जो भी डिस्टेंस कवर होती है वो ये लिखी हुई है। अगर मैं टी की वैल्यू वन रखूंगी तो फर्स्ट सेकंड में जो डिस्टेंस चली जाएगी वो पता चल जाएगी, टू रखूंगी तो सेकंड टाइम पे जो सेकंड सेकंड में मतलब दूसरी सेकंड में जो डिस्टेंस चली जाएगी वो पता चल जाएगी। The velocity बतानी है जब एक्सेलरेशन जीरो हो जाए, वेलोसिटी बतानी है मतलब D S upon D T बताना है, तो D S upon D T का मतलब है इसका differentiation with respect to T कर दो, तो इसका differentiation with respect to T कर दिया तो D S upon D T आ गया। लेकिन ये बताना है जब एक्सेलरेशन जीरो हो, इसकी वैल्यू तब बतानी है जब एक्सेलरेशन जीरो हो, तो एक्सेलरेशन जीरो करना है, एक्सेलरेशन मतलब D two Y by D X square, इसका दोबारा डिफरेंशिएशन करेंगे, सिक्सटी माइनस ट्वेल्व आएगा, जीरो के बराबर रखा, इसको जीरो के बराबर रखोगे तो टी की वैल्यू टू मिल जाएगी और ये टी की वैल्यू टू उठा करके इसमें रखनी है।
जैसे आप उसमें रखोगे तो ये आ जाएगा ट्वेंटी सेवन नेगेटिव, तो आंसर क्या हो जाएगा माइनस ट्वेंटी सेवन, इसका आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन अभी हम पीछे कर चुके हैं, कट एट राइट एंगल अभी अभी किया था ये क्वेश्चन, ठीक है। अब देखते हैं slope of normal to the curve at this point. तो स्लोप निकालना तो बड़ा आसान होता है, ठीक है। स्लोप निकालने के लिए हम क्या करेंगे, कर्व के नॉर्मल की स्लोप बतानी है, ठीक है। तो कर्व मुझे पता है, जब मैं कर्व का डिफ्रेंशिएशन करूंगी तो मेरे पास TANGENT की स्लोप आएगी। तो हमने क्या किया, देखो कर्व ये था, कर्व का डिफ्रेंशिएशन कर दिया तो TANGENT की स्लोप मिल गई, TANGENT की स्लोप मिल गई। मुझे किसकी निकालनी है, नॉर्मल की उसके, और TANGENT और नॉर्मल एक दूसरे के परपेंडिकुलर। अगर ये कोई कर्व है तो इसकी TANGENT ये जा रही है इस पॉइंट पर, इसका नॉर्मल ऐसे होगा, तो दोनों के बीच में परपेंडिकुलर। जब एक लाइन और दूसरी लाइन के बीच में 90 डिग्री का एंगल होता है, तो अगर इसकी स्लोप एम वन है, इसकी एम टू है, तो M one into M two equal to minus one होता है, है ना। तो TANGENT की स्लोप इतनी आई, TANGENT की स्लोप क्या कर दो भाई, अगर मुझे यहाँ से एम टू निकालना है तो minus one upon M one कर देंगे, तो माइनस वन अपॉन TANGENT की slope, slope of the normal is equals to minus one upon tangent की स्लोप, ये अभिलंब बोलते हैं इसको हिंदी में। तो minus one upon two x plus three, ठीक है। किस पॉइंट पर कहा था, माइनस टू जीरो पॉइंट पर, तो एक्स की जगह पे माइनस टू, वाई की जगह पे जीरो, वाई तो इसके अंदर है ही नहीं, तो एक्स की जगह पे माइनस टू रख दिया, आंसर कितना आ गया वन। तो इसका आंसर हमारा क्या आएगा, इसका आंसर आएगा हमारा बी ऑप्शन, यानी वन, ठीक है।